हेलो दोस्तों मैं अरकेस आपके अपने चैनल लटाइमस एजुकेशन में आपका स्वागत करता हूं आज जो हमारी रीजनिंग की मास्टर रीजनिंग की जो स्रंखला चल रही है इसमें हमने इसके हमने पांच छे पार्ट पांच पार्ट अल्रेडी अपलोड कर दिये हैं य देखना एक क्वेशन जरूर देखने को मिलता है तो इसको समझते हैं सई से अच्छे दंग से और इससे हर एकजाम में एक प्रस्न जरूर आता है जैसे अब यह संख्या अक्षार एवं प्रतीग जैसे संख्या हमारी कौन से एक दो तीन चार पांच और अक्षार एवी सी के प्रस्टहर हो जैसे एड्दा रेड है तो हमारे तीन प्रकार की कुश्चन इससे पूच्छ जाएंगे शंख्या पर राधारित प्रस्टहें कि प्रतीक पर किस्वे इसे कि पाँच के इंग है जिन से पहले तीन का अंक है परन्तु बाद में आठ का अंक नहीं है तो देखो यह हमारी एक निम लिखित पूरी संख्ला लिखी हुई है जैसे 45, 83, 27, 35, 17, 89, 35, 83, 52 बलाब 4, 5, 8 ऐसे सीरीज लिखी हुई है अब इसमें हम ऐसी संख्याओं बताया है उस संख्या को देखते हैं जैसे ऐसे कितने 5 हैं तो अब 5 को देखेंगे जिन से पहले 3 हो अब 5 को हमें देखना है पांच, तो देखो, पांच है यह, ठीक है, सबसे पहले पांच, अब क्या बता है, पांच है, इनसे पहले तीन का अंक हो, परंतु, बाद में आठ का अंक नहीं हो, अब पांच से पहले तीन है गई, नहीं, तो हम इसको नहीं गिनेंगे, अब आगे वाले पांच देखे हैं, तो पांच से पहले तीन का अंक है पांच ऐसे कितने पांच है जिन से पहले तीन का अंक है और परंतु बाद में आठ का अंक नहीं है तो देखो इसके पहले पांच के पहले तीन है और बाद में आठ नहीं है तो एक तो हमारा यह हो गया पांच ठीक है एक पांच यह हो गया अगला तो यह पांच अगर हम देखें इसमें तो पांच से पहले 3 तो है बसाइए पारन तुम बाद में आठ नहीं होना चाहिए और इसमें अख कांक है तो हमारा यह झाई नहीं लगेगा अब दिखो ऐसे पांच अब पाँच से पहले तीन हैं जिस पहले तीन अंक है परन्तू बाद में आठकों और दो दो कितने होगा 1 और एक 2 तो हमारे से तो ह्यूंब नमबर हमारा S सही है धीक अब ऐसे चलते आग्री पर देखते आंगला कॉछ्छन निमलिखित संख्या सरंकला में छह के कितने अंक हैं जिनके बाद में साथ का अंक आता है बिलकोल प्रस्थ ऐसे ही आएगा एक्ञाम में यह संख्या सरंकला हमारे लिखी हुई हैं क्या श्याद 8-6-7-7-2-6-7-6-5-9-6-7-6-7-7-6-7-7-6 अब देखोगो बही चीज़ दिया है निम्र के संख्या में 6 को देखना है 6 के कितने अंक है जिनके बाद में 7 का अंक है अब देखो 6 पे देखते हैं 6 के कितने अंक है जिनके बाद में 7 तो 1 युआ खुझका कि कितने का जिनके बाद में सानिया गोँ आफ यह थे को झो तो शोड़ेंगे अभ च्या के जिनके बाद में साथ छे के बाद में आ Shot प्छी पदेखे किछें दो तेन चांच तो कि त 2 3 4 5 तो कितने हैं हमारा option number C सही तो 5 ऐसी है ठीक है अब चलते हैं अगले question पर देखते हैं दोस्तों अगला question question है अगला हमारा अब देखो एक series लिखी हुई है इस series से हमें देखने है question है हमारा अगला तीन के या इस स्रेंखला में इस स्रेंख्ला में इस देखना हैं तीन के कितनेbung के बाद में छ्षै का आ आया है लेकिन उसके पहले यानि ऐसे कितने तीन है तीन को देखना है जिनके बाद में छे का आया है लेकिन उसके पहले चार का अंक नहीं आया है तो देखो ऐसे कितने तीन है तीन देखने है तो देखो अब पहले तीन देखते हैं पहले तीन है अब देखो इसमें कंडिशन कैसे कितने इंक जिनके बाद में यह हैं लेकिन उसके पहले चार कंगu नहीं से पहले 4 नहीं पहले तो हमारा हो गया यह ठीक है अब इसवी अगला देखते हैं दूं कि बाद में लेकिन तुर्ट पहले चार कांक नहीं तो तीन के बाद में 6 है और पहले चार कांक नहीं है ठीक है ऐसे अगला देखेंगे तीन के बाद में 6 नहीं है तो इसको भी हटा देंगे अब आगे देखेंगे तीन के बाद में 6 है और पहले चार कांक नहीं है तो यह वाला इसके पहले 5 है चार नहीं होना चाहिए अब देखते हैं तीन के बाद में छह नहीं है तो इसको भी हटा देंगे आगे तीन के बाद में छह है और पहले चार नहीं है पहले क्या है आठ ऐसे देखते हैं अगला अगला तीन के बाद छह नहीं है तो हटा देंगे ऐसे तीन के बाद छह हैं सही है और पहल चार नहीं है तो क्या एलैं सात साथ एक हो गया अब आग Εभा गिक में तीन के बाद 65 से है और चार भी है तो यह नहीं लगएगा तो हमारे टोटल कितने हो गए देखो इधर से देखते एक दो तीन चार पांच छे तो कितने हो गए है हमारे साथ option number C भी सही है देखते हैं अगला कुश्चन है हमारा यह सीरीज लिखी हुई है अब इसमें देखते हैं कुश्चन अगला दो की कितने अंक के यानिफ़ दो के ऐसे कितने अंक हैं कि पहले चार का ँंक आया है लेकिन उनकी बाद में पाँच का आंक नहीं आया है यह देखना है हमें इसमें ऐसे कितने दो हैं दो के अंक इसमें कितने ऐसे हैं जिनके पहले तो चार का अंक आया हो लेकिन बाद में पांच नहीं आया हो तो देखो हम दो को देखते हैं तो देखो इस सीरीज में दो यहां है तो दो के पहले चार कांग दो के पहले चार कांग आया है और लेकिन बाद में पांच कांग नहीं होना चाहिए दो के पहले चार है बाद में पांच नहीं है तो एक तो हमारा यह हो गया अब ऐसे अगला दो देखते हैं दो के पहले चार है और बाद में पांच नहीं है ठीक है एक यह हो गया दो के पहले चार नहीं है, दो के पहले चार नहीं है, देखो और देखते हैं, दो के पहले चार नहीं है, तो कितने हो गए हमारे, अब देखो और तो किसी में है नहीं, तो एक और एक दो, दो के पहले चार होना चाहिए, और बाद में पांच नहीं होना चाहिए, तो एक और कैसे हैं हमारे option number हमारा डी सही है दो देखते हैं अगला question question अगला है हमारा इस series में 5 के कितने अंकों के तुरंत बाद या तुरंत देखो पांच के कितने अंकों के तुरंत बाद या पहले तीन का अंक आया है तो देखो इसमें 5 देखना है मैं 5 पांच के तुरंत बाद या पहले तीन अंक बाद हो या पहले तीन तो देखो एक पांच के तुरंद बाद या पहले अब इसमें नहीं है पांच के तुरंद बाद या पहले या तो पहले आया हो या बाद में तीन एक जगे होना चाहिए या दोनों जगे एक जगे तो है पांच के तुरंद बाद हो या पहले देखो इसमें पहले नहीं है तो बाद में है प फैसे के तुरंट बाद नहीं हैं बाद भी है और पहले भी और पहले पहले देंख के तुरंट बाद या पहले नहीं है तो किelas हो गए एक दो तीन चार तो कितने हो गए हमारे चार तो चार हमारा है option number बी में तो answer हमारा चार सही है अब देखते हैं अगला अगला question question अगला हमारा चार कि कितने अंकों के ना तो बाद में और नहीं नहीं पहले चार के कितने अंकों के बाद में और नहीं पहले छै का अंक आया है तो हम चार को देखते हैं तो चार के बाद में और ना पहले छै नहीं होना चाहिए उन्हीं चार को देखना है तो देखो यह देखे चार के बाद में नहीं है चार के बाद में और पहले चाह नहीं है तो इसको भी गिल लेंगे चार के बाद में और पहले हैं तो नहीं गिनेंगे चार अब देखते हैं और यहां देखते हैं आप देखो चार चार के बाद में और पहले है तो इसको भी नहीं गिनेंगे चार के बाद में या पहले इसमें नहीं है तो इसको गिलेंगे तो देख लेंगे अब कितने हो गए एक कि एक दो तीन और एक चार तो कितने हो गए हमारे ऐसे अंग चार तो चार है option number C सही तो कितने है चार अब चलते हैं अगले question देखते हैं दोस्तों अगला question कुश्चन नमबर अगला है हमारा साथ नमबर साथ के कितने अंकों के बाद में तीन का अंक है आया है और उसके पहले छे का अंक यानि साथ को देखना है साथ के बाद में तीन हो और पहले छे हो तो देखो साथ देखना है साथ के बाद में तीन हो नहीं है और पहले छे नहीं साथ के बाद में तीन और पहलेच है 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 तो कितने हो गए हमारे और किसी में तो है नहीं तो एक दो तीन और एक चार तो कितने हो गए हमारे चार चार है यह उप्शन में तो हमारा यह उप्शन सही है अगला है हमारा एक सीरीज लिखी हुए अब देखो इसमें हमारे क्या संख्या अक्षर और प्रतीक सभी सामल हो गए सही है अब इसी से हम कोश्चन देखते हैं कै फेला कोशन हैं हमारा पहला दी गई संख्स के लिए इस बेवस्ता के आदार पर निम्नान यह पांच मेंसे चार किसी प्रगर Кон्रक्रा एक समान है तथा अपना एक समोल बनाते रही नहीं से बैक संक्यार कौन से धर जो समान में नहीं आती तो देखो 5 option दिए गए हैं यदे 5 option है और इसमें से देखना है यह किस्मारब पर सजाए हुए यहां अब डबलु के बाद क्या बनाया है यह वाले अगली एस तो डबलु के बाद एस कौन से इस्थान पर एक दो तीन तो तीसरे इस्थान पर ठीक है तो डबलु के बाद एस तीसरे इस्थान पर अब उसके बाद क्या है डबलु के बाद एस एस के बाद एस तो देखो ए और 3 W में 3 जुड़े तो S पे पहुंच गए S में से 2 माइनस हुए तो हमने यह लिख लिया क्या 3 प्लस और 2 माइनस ठीक है ऐसे अगला देखते हैं क्या परसेंटीज अब देखो इसको मिटा दिया हम परसेंटीज परसेंटीज के बाद कहा है यह परसेंटीज से हैं एक पर पहुंचए तो ह यह दो-ेक दो एक दो प्लस ठीक है अब आगे अब किस पर आ रहा है है 10aj3 प्लस ठीक है अब आगे चलेंगे पर हैं एक के बाद है है यू के बाद है एक दो तीन तो कितने एक से तीन प्लस हो रहा है अब आगे चलेंगे क्या है से क्या जी पर एक और दो तो कितने इसमें से दो माइनस तो तीन प्लस और दो माइनस तो तीन प्लस दो माइनस ऐसे अब अगले पर जाएं तो थरी थरी के बाद क्या आहा है star to 3 के बाद 1 2 3 3 तो 3-plus और star से आ जाए है किस पे star से अजये pair at the rate star से add NATURE 2 minus 3- plus 2- ऐसे एगला देखें तो 1y तो 1 से y पर चलेंगे 1 से विपर 3- Teen –s अब य से कहा जाएंगे किस पर इतंज पैं तो वाइंगे तो दो अधा जो आएंगे तो दो अग्म तो देखो अब कौन से option में तीन प्लस दो माइनस तीन प्लस दो माइनस तीन प्लस दो माइनस तो कौन से में नहीं है हमारे में भी option तो भी option हमारा अलग है अब चलते हैं अगले कोष्जन देखते हैं दोस्तों अगला कुशन केहलत है हमारा दी गई विवस्था में अई यह विवस्ता दी गई है दी गयी विवस्ता में से सात्वी तथा दाएं से सात्वी तक के मद में कितने अक्षर होंगे अब बाएं से कॉन से forever सीरीज में देखें तो एक बास समझते है अब 20 गिनेंगे तो किधर से और दाये दो ऐसे खड़े होते हैं तो दाये हाँ आखि Can की तरफ से बायां तो बाय से गिनेंगे तो इधर से गिनेंगे शुरू से और दाइं से गिनेंगे तो लाश्ट से तो बाय से साथ मां एक दो तीन चार पांच छह साथ तो साथ मां कौन सा साथ मां ठीक है अब के गिनेंगे दाइं से आठ मां तो एक दो तीन चार पांच छह स तो दाएं से आठ मां यह देख लिया अब इन दोनों के मद्द में कितने अक्षर होंगे अब इनके हमें मद्द में क्या ABCD वाले अक्षर देखने कितने और सब को हटा देना है जो अंग्रेजी वर्ड माला के अक्षर हैं उनको देखना है तो कौन-कौन से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो कितने हैं इन दोनों के मद्द में आठ अक्षर तो आठ हमारा शनकार शी कमद्र दी गई विवस्ता में दाएं से शोल में तनके दाएं नोमा तनको तो चलैंगे तो तो चलेंगे तो इसके दर से था इचान्य को नेश्ट में चलते हैं तो एक दूसरी में से माइन चल ले कितने हैंowned इसे समझ लेते अब दाएंस से नो माइनस तो कितने सोल थी चार पांच 10 ग्यारे बाराहे तेरह पंडरे सोलए अब सोलमे पागए अब यहां हम रुक गहे उसके बाद बताया के दाएं अब इसके दाएं चलना उन्दर उर भाय चलना है यह को चलना तो शला इता है कि हमारा सात में नंबर पर रह गया एंग तो दी गई विवस्ता में दाएं से शोल में तत्य के दाएं नौमा तत्य कौन सा होगा हमारा होगा सात बचे एन तो एन होगा तो हमारा option नंबर ही सही है अब चल दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़ स्क्राइब करें थेंक्यू धन्यवाद